इसलिए करते हैं कि हमारा विश्वास है महिला ससक्ति करन लेकिन जो सरकार ने जो बिल लाया है और जो इनकी मंसा है वो मंसा इनको महिलाओं को सांसद में या विधान सभाओं में आरक्षन देना नहीं है ये 26 पार्टियों का जो आई एंडिया ये बना है उसका पैनिक रियक्षन है उसके पैनिक रियक्शन में इन्होंने ये बिला है इनकी कोई मंसा नहीं है ये जुमला है सबसे बड़ा दोहजार चौबिस का चुनावी जुमला है ये महिलाओं को चलने का काम इस बार करना चाहते है दोहजार चौदा में इन्होंने इस देश के बेरोजगारों को चला दोकड़ोर लोगों को रोजगार का बादा करके दोहजार चौदा के में इन्होंने इस देश के गरीबों को चला काला धन लाएंगे सब के खाता में 15 लाग 20 लाग पहुचाएंगे चलने का काम किया और इस बार इस देश की महिलाओं को ये चलना चाहते है इनकी मंसा नहीं है अगर इनकी मंसा अगर होती अगर इनकी मंसा होती तो 2021 में इन्होंने जाती आधारित जन गन्ना प्रारंब कराया होता इस लिए कि इस देश की मांग है इस देश की अवस्चता है कि जाती आधारित जन गन्ना आप कराएं और इस सदन में मांग होती रह आप गरीबों को, अती पिषडों को, पिषडों को प्रती नियाय करने में आपका विश्वास नहीं है, आपका भरोसा नहीं है, इसलिए आपने अपने गन्ना नहीं कराङ़े। और अगर आप आपने शुरु कर। अब तक तो जन गन्ना खतम होगया होता। और आज लागू हो गया होता, यह महिला अरक्षन बिल, आज इसकी ज़रुवत नहीं हो, लेकिन आपकी मंसा नहीं है, आप 334 ए जो आपने प्राभधान किया है, वो अनिस्चित काल तक चलता रहेगा, और 2024 का भारी जुम्लेवाजी करके महिलाओं को चलने कर काम करेंगे, ल बिहार में आपको ज़रा सीखो यार, बिहार से सीखो, अभी बता रहे हैं, बिहार पहला राज यह है, यह भासन दे रहे, बिहार पहला राज यह है, जो 2005 में सरकार बनी, 2006 में 50% महिलाओं को आरेक्षन दिया, 2015 में सरकार बनी, महागट वंदन की सरकार बनी, 2016 में 35% सरराज सरकार की सारी सेवाओं में आरेक्षन दिया महिलाओं को एक साल के अंदर, आपकी तरह साड़े चार साल इंतजार नहीं करते रहे, कल प्रधान मंतरी जी का सुन रहे थे, आकड़ा की बात कर रहे थे, और आकड़ा तो आपको 2009 से था, कायने की आपने, जब बंगलोर में, पटना में, बंबाई में मीटिंग हुई, तो आपकी घवडा हट हो गई, और उस घवडा हट में आप लेके आए, आप, आप, आप को हम बताना चाहते हैं, ये इनको कहा मालू है दूबजी को उत्तर परदेश में, तो अभी सुना रही थी, को कहा नहीं, तो इसलिए बता रहे, एक कलोर तीस लाग, एक कलोर तीस लाग ग्रामी महिलाओं को बिहार की सरकार ने, जीविका के माध्यम से ससक्त करने का काम किय है, गरीब महिलाओं को, इसलिए आप क्या बात करिए, आपको क्या महिला ससक्त करन से बात मतलब है, आपको कोई महिला ससक्त करन से मतलब नहीं है, इस सरकार को अपनी कुरसी से मतलब आए, और उस कुरसी को बचाए रखने के लिए, कोई भी जुमला ये कर सकते हैं, कोई हैं और आप आप तो देश की मांग हैं आप कहिए अब आज एलां कर ये स्वादन में कि हम इस देश में जाती है अधारित जंगरना कराइंG लाप नहीं कराना चाहरे इसलिए कि आप उस का विरोज़ करते हैं आप आरक्षन के भी रोधिये हैं 2015 याद करिये क्या हुआ बोले थे आपके जो संस्था पक्त एक हैं पीछे से जो संस्था आपको जो गाइड करती है उसने क्या कहा था आपको मोहन भागवजी थे उन्होंने क्या कहा क्या आरक्षन पर पुर्णर विचार आप चला रहे ही आरैक्षन कोई आपके किरपासे नहीं है संभिधान के प्राप्धानों के अनुसार है इसलिए आप क्या बात करिएगा आज अगर यह बिल अपने महिला आरक्षन बिल लाया पिछलों को आरक्षन दिया जाना चाहिए उनके भी आरक्षन का प्राबदान महिलाओं को होना चाहिए हम लोगों ने किया है हम लोगों ने तिया पिछलों को 20% का आरक्षन दिया है बिहार में पंचायती राजवाबस्ता में नगर निकाई में एक अलपत पर दिया है एक अ सभाती आधारित गरना कराने का फैसला किया तो सुप्रीम कोट में केंदर सरकार उसके बिरोज में खड़ी हो गई और सुप्रीम कोट उसका बिरोज कर रही है ये इनका चेहरा है और ये ये बात करते हैं नारी सक्ति नारी सक्ति का जो नारी सक्ती बंदन की बात करते हैं बंदन की बात है अपना बंदन कर रहे हैं आप अपना बंदन कर रहे हैं अपने कुरसी का बंदन कर रहे हैं अपनी सत्ता का बंदन कर रहे हैं अपनी सत्ता को बचाने का बंदन आप कर रहे हैं आप वादा करते हैं, आप 2014 में वादा किये और आपके ग्रिह मंत्री जी ने कह दिया ये जुमला होता है चुनाव में इसी तरह चलता रहता है आज आप बात करिएगा नारी सकती बंदन का 2024 के बाद कहिएगा अरे ये तो जुमला होता है ऐसे ही चलता है चुनौम यही आपका यही आपका त्रित्र है और यही आपकी मंसा है इस देश की जनता आपके चेहरे को पहचान गई है आपको पहचान गई है आपके जहासे में नहीं पढ़ने वाली है आपको सत्ता से दोहजार चौबिस में वो भय आपको सता रहा है वो भय आपको सता रहा है और इसलिए ये बिल आप लेके आया है इसलिए इससे कुछ नहीं होना है और इसे ही कहते हुए मैं इस बिल का समर्थन करता हूँ और इस बिल का समर्थन करते हुए अपनी बात समाप करता हूँ धीरे धीरे से धीरे धीरे से मेरी जिन्दगे में आना धीरे धीरे से दिल को चुराना नमस्कार मैं अनुरादा पौडवाल 26 नवेंबर को पानोरामा स्टार सीजन 6 के कारेक्टरम में पूर्णिया बिहार आ रही हूँ मुझे पनोरामा ग्रूप के निर्देशक संजीव मिश्रा जी ने बुड़ाया है तो हम सब मिलते ही पनोरामा इन फोर्म्स में शाम सार्पजी नमस्कार पहयोग कर चाहता ने तो जॉइन बटन दबा दी पेटियम नमबर नोटकली 9386816700 धन्यवादी